एक बार की बात है, एक रहस्यमय जंगल के किनारे बसे एक गांव में Lily नाम की एक छोटी लड़की रहती थी। हमारे साथ जुड़े क्योंकि हम साहस, खुशी और हृदयस्पर्शी नैतिकता की जादुई यात्रा पर निकल रहे हैं। एक ऐसे गांव में जहां पथरीली सड़कों पर हंसी गूंजती थी, Lily नाम की एक चमकदार आंखों वाली छोटी लड़की रहती थी। उसकी हंसी संगीत की तरह थी जो हवा में गूंज उठी। गांव से परे विस्परिंग वुड्स प्राचीन रहस्यों और छिपे हुए आश्चर्यों का स्थान है। एक दिन विस्परिंग वुड्स की खोज करते समय Lily को एक रास्ता मिला जो तारों की धूल की तरह चमक रहा था। उत्सुकतावश उसने इसकी जगमगाती राह पर चलने का फैसला किया। राह आसान नहीं थी। यह कांटों और बाधाओं से भरा हुआ था जो Lily के दृढ़ संकल्प और साहस की परीक्षा ले रहा था। अपनी यात्रा के दौरान Lily ने बात करने वाले जानवरों और चंचल परियों से दोस्ती की। उनके सौहार्द से उसके दिल में बहुत खुशी हुई। Lily का दयालु हृदय पहले से कहीं अधिक चमक उठा जब उसने जरूरतमंद अपने नए दोस्तों की मदद की। अपने शुद्ध इरादों से प्रेरित होकर Lily ने एक बुद्धिमान बूढ़े उल्लू से ज्ञान मांगा। उल्लू धीरे से फुसफुसाया, सच्ची खुशी दयालुता फैलाने में है। दयालुता के प्रत्येक कार्य के साथ विस्परिंग वुड्स बदल गया। फूल खिले, पेड़ ऊंचे खड़े हो गए और जंगल खुशी से जीवंत हो उठा। जैसे ही Lily रास्ते के अंत तक पहुंची, उसे एक चमचमाता जादुई फव्वारा मिला। यह उस सारी सुंदरता और आकर्षण का स्रोत था जो उसने देखी थी। Lily गांव लौट आई और ग्रामीणों के साथ अपनी अविश्वसनीय यात्रा साझा की। सबक स्पष्ट था, दयालुता के कार्य सबसे सामान्य रास्तों को भी असाधारण रास्तों में बदल सकते हैं। और इस प्रकार प्रिय दर्शकों, हमारी मनमोहक कहानी समाप्त हो गई। Lily की यात्रा हमें याद दिलाती है कि दयालुता में सामान्य को असाधारण में बदलने की शक्ति होती है और जहां भी दयालुता बोई जाती है वहां खुशियां खिलती हैं। कृपया हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें अधिक वीडियो के लिए।